नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Unnat Kisan में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Afim Ki Kheti के बारे में। क्या आने वाले समय में सभी किसान भाइयों को बारह बारह आरी के पट्टे वितरित किए जाएंगे, इसके बारे में इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। जैसा कि सीपीएस पद्धति पिछले साल से लागू की गई है और सीपीएस पद्धति को लेकर किसान भाई काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है, क्योंकि सीपीएस पद्धति में क्या होता है कि किसान भाइयों को ना तो डोडा चूरा दिया जाता है और ना ही डोडे पर चीरा लगाने दिया जाता है। और तो और जो दाना पोस्ता दाना दिया जाता है उसको भी डोडे के ऊपरी सिरे पर होल करके निकालना होता है, डोडे को किसान भाई फोड़ भी नहीं सकते हैं। तो यह जो पद्धति है सीपीएस पद्धति कहलाती है। इसमें न जाने कहाँ की कंपनी आती है, उन डोडों को ले जाती है और आगे क्या पता न जाने क्या करती है, लेकिन सीपीएस पद्धति का इसको नाम दिया गया है और सीपीएस पद्धति में ऐसा जो है काम किया जा रहा है। अब किसान भाई इस पद्धति को लेकर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ है, क्योंकि जिन किसान भाई के पट्टे सीपीएस में आ गए हैं, यह इस समय पर खबर आ रही है कि आने वाले समय में वो पट्टे सीपीएस में ही रहेंगे। तो ऐसे में उन किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी जताई जा रही है। तो अब बात आती है कि क्या आने वाले समय में सभी किसानों को बारह बारह आरी के पट्टे दिए जाएंगे या फिर मार्फिन के आधार पर या फिर औसत के आधार पर पट्टे दिए जाएंगे। तो इसी के बारे में वीडियो में हम बात करेंगे। वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको जानकारी समझ में आ सके। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, वैसे हमने ये नया चैनल बनाया है तो वैसे बहुत सारे ज़्यादा किसान भाई हमारे चैनल पर अभी तक नहीं आए हैं, लेकिन आप जितने भी किसान भाई इस वीडियो को देख रहे हैं उन किसान भाइयों से मेरा हाथ जोड़कर निवेदन रहेगा कि हमारे इस नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम आने वाले समय में भी आपके लिए नई नई जानकारियाँ लाते रहें। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे ही आपको फ़ोन स्क्रीन पर एक लाल अक्षर में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा या फिर सदस्यता लें ऐसा कुछ लिखा हुआ दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी के निशान को ऑल पर दबाइए ताकि जब भी हम नई जानकारी डालें उसका नोटिफिकेशन आपको मिले और आप तुरंत जानकारी देख पाएँ। अब बात आती है कि आने वाले समय में सभी किसानों को बारह बारह आरी के पट्टे दिए जाएंगे या फिर नहीं। तो देखिए किसान भाइयों, इसका जवाब है नहीं, क्योंकि हर साल मार्फिन के आधार पर पट्टे वितरित किए जा रहे हैं, जिनमें जो मार्फिन की पात्रता होती है वो 4.2 से और 5.4 के बीच में जिन किसान भाइयों की मार्फिन बैठती है उन किसानों को छः आरी के पट्टे वितरित किए जाते हैं। और 5.4 से 5.9 के बीच में जिन किसान भाइयों की मार्फिन बैठती है उन किसानों को 10 आरी के पट्टे दिए जाते हैं। और 5.9 से ज़्यादा जिन किसान भाइयों की मार्फिन बैठ जाती है वो किसान भाई 12 आरी पट्टे की पात्रता में आ जाते हैं। अब यहाँ पर अगर 4.2 से आपके मार्फिन कम बैठती है तो वहाँ पर आपका पट्टा सीपीएस पद्धति में आने की संभावना ही रहती है, क्योंकि 4.2 से अगर कम मार्फिन रहती है तो वो ना तो छः आरी की पात्रता में आती है ना ही 10 की, बल्कि वह सीपीएस पद्धति की पात्रता में आ जाती है। तो 4.2 से अगर आपकी कम मार्फिन बैठती है तो आपको सीपीएस पद्धति में करा जा सकता है। तो ये जो मार्फिन है इसी के आधार पर पट्टे वितरित किए जाएंगे, लेकिन जो पट्टे सीपीएस में थे वो सीपीएस में ही रहने की संभावनाएं जताई जा रही है। किसान भाई, जो वीडियो आपको कैसा लगा, जानकारी कैसे लगी, कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ में। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।